असलाव नाजरीन आप देख रहे हैं कश्मीन यू सर्विस और मैं हूँ नदीम ख्वाजा इस वकत हमारे साथ जो शक्सियत मौजूद हैं वो किसी तार्फ की मोतार्ज नहीं है मैं बात कर रहा हूँ बी-सी बारा मुला निंगा शिर्पा जी की आज इनुने जो है चार्ज समाला हम इनसे बात करेंगे सर सबसे पहले आपका खेर मगदम है कि एनस में और सर कांग्रेचुलेशन्स आज आपने जो सर चार्ज लिया सर पहला प्रेगाम जो है डिस्टिक बा कभी मसाहल हो कभी भी कोई इशूज हो मेरे दर्वाजे हमेशा खुले हैं वो कभी भी चाहिए हमारे डीसी आफिस में आया कभी भी जैसे पब्लिक दर्वार है। Honorable LG साब की भी directions रहती है कि सबसे important है district administration का जो काम है जो जो जोला अंतिजामिया का काम है वो जो हमारी जमता है जो हमारी आदाम है उसके मसाल को हल करना है तो मेरा सबसे पहला पैगाम रहेगा कि आपके कोई भी मसले हूँ जो भी आपकी issues हो जो long standing issues हो आप हमारी officers हमेशे ready रहते हैं आपकी issues solve करने के लिए और मेरी भी दर्वाजे हमेशे खुला रहेंगे वो issues solve करने के लिए और मैं आशा करता हूँ कि ऐसे हम लोग एक दूसरे से वर्तलाब परके एक दूसरे से conversation में रहेंगे तो जो भी issues से solve हो जाएंगे और हमें एक बहतर और डेवलब बार मिला के लागे बढ़ेंगे sir अगर बात करें सरफ अपकी journey के हाले से सब्सक्राइब थोड़ा वो बता दीजीगा अवाम को कि आपकी journey कहां से सब्सक्राइब जी मैं 2017 बाच का IRS officer हूँ मेरी journey JNK में मैंने इससे पहले रुनाशल प्रदेश में काम किया था जहांपर मैंने दो जिलों में deputy commissioner's था उसके पाद मैं last 2 साथ से JNK में हूँ यहां JNK में मुझे इससे पहले as director information no matter रहा था along with I was also additional secretary in the honorable LG secretariat उससे पहले मैं additional DC जमूबी रहा हूँ उसके साथ साथ मेरा good fortune रहा है कि मैंने almost 15 month tenure as MDJKTC का किया है तो मेरी educational background है कि I have done my bachelor's in history from since defense college in Delhi उसके बात मैंने master's किया है in political science from JNK सर अगर बात करें आवाम की है आखरी स्वाल में रहेगा अवाम का काफी ज़्यादा योगदान होता है किसी भी district में सर काम करने की अगर एकबार से बात की जाए तो काफी ज़्यादा उनका सर हाथ रहता है इसमें तो सर अवाम के लिए आपका क्या message रहेगा जी देखिए जो basically honorable LG का भी message रहता है जो general इंतिजामिया है और जो मुक्तलिफ हमारी departments है वो इसे ना की जनता हमारे पास है हम उनके पास जाए जो एक concept रहता है सरकार आपके द्वार का सरकार और सरकार की जितनी भी मुक्तिफ़ स्कीमे हैं जैसे आपने जानटे ही होंगे जैसे आज की दिन में भारत सिंकल प्यात्रा चल रही है यह पूरा सरकार का आज के दिन का प्रोच है कि जो services हैं जो भी सरकार जो भी हमारी आवाम की needs हैं उसको मा की आवाम को हमारे पास चल के आए हम उनके पास जाएं और उनके जो समस्या हैं उनके घर पर solve करें तो मेरा अदाम से ही पैगाम रहेगा कि आपके कोई भी issues हैं आप मेरे कभी भी हमारे obviously जो officers हैं हमारे बाला बोला बड़े बड़े active हैं बड़े proactive हैं solving problems तो मेरा यही पैगाम रहेगा कि आपके कोई भी मसायल हैं कोई भी issues हैं हमारे साथ लाएं हम भी जब भी public दर्बार होगा आपको पता यह होगा आज हाली दिन में सारे वेडीच secretaries जो various departments के हैं वो भी districts में tour कर रहे हैं हमारा district, aspirational district है उसके कारण भी हम कई सारे public outreach campaigns करते हैं तो मेरा यही request आएगा अवाम से की हमारे district offices की भी दर्बाजे हमेशा खुले हैं और हमारे public outreach campaigns में join करें अगर आपके कोई भी मसायल हो हम यही आशा करते हैं कि उसको जल्द से जल्द हम लोग in a proper manner solve करता है थैंकियो सर, future में भी सरामा मुझसे बात करी हैं development के हिवाले से भी यह थे हमारे साथ DC बारमला इन्हीं एक खास message यहां से दिया कि मेरे दर्वाजे जो हैं लोगों के लिए खुले हैं जिसकी कोई भी grievance अगर होगा तो वो इनके दर्वाजे पे आकर जो है इनके साथ डरिकली मुलाकात कर सकते हैं कैमरामेन सुफी नाइट के साथ मैंने उन्यदीन क्वाजा के एनस बारमला